माता कालिका के आच चमतकारिक मंदे हिंदु घर में सबसे जागरत देवी है माकालिका माकालिका को खास्तोर पर बंगाल और असम्य पूजा जाता है माकालि को देवी दुर्गा की दस महाविध्याओं में से एक माना जाता है माकाली के चार रूप हैं दक्षिना काली, सम्षान काली, मात्र काली और महाकाली माकाली का के यूँ तो हजारों मंदिर है लेकिन पांच मंदिरे से हैं जिनका काली का पुराण मूलेख मिलता है मंदिर नमबर एक, दक्षिनेश्वर काली मंदिर, कोलकता, पस्चिमंगा रामकर्ष्न परमंशिक या राध्या देवी माकाली का कोलकता में विश्व प्रसिद्ध मंदिर है इस इस्थान पर सती देह की दाही ने पेर की चार अंगुलियां गिरी थी इसलिए यह सती के 52 शक्ति पुठोनी से एक है इस इस्थान पर 1847 में जान बाजार की महरानी रासमणी ने मंदिर का निर्मान करवाया था 25 एकड़ शेत्रों फेले इस मंदिर का निर्मान कारे सन 1855 में पूरा हुआ कोलकता के उत्तर में विव्यकानंद पूल के पास इस्थिति पूरे शेत्रों को कालिहाट करते हैं नमबर तो मा गर्कालिका उज्जेन मद्देश हुजेन के आली माटमान का पराचिज मंदिर हैं जिसे गर्कालिका के नाम से जान जाता है उज्जेन शेत्र में माह व शेथित्ष शक्तिवीट होने के कारण इस शेत्र का महतों बढ़ जाता है पुराणों में उल्लेख मिलता है कि उज्जेन में शिप्रा नदी के तट के पास इस्थित बहरो परवत पर नाभगवती सती के होस्ट गिरे थे तांद्रिकों के देवी कालिका के इस चमतकरिक मंदिर की प्राचिनता की विशे में कोई नहीं जानता फिर भी माना जाता है कि इसकी स्थापना महाभरत काल में हुई थी लेकिन मुर्ती सतीव के काल की है बाग में इस प्राचिन मंदिर का जिर्णों दोर समरा ठर्ट सोवर दन द्वारा किये जाने का उल्लेक मिलता है इस्टेट काल में गॉालियर के महाराजा ने इसका पुनर निर्मान करवाय था काल जई कभी कालिदास गड़काली का देवी की उपासक थे मंदिर नमबर तीन महाकाली शक्तिपीठ पावागर गुजरात गुजरात की उची पहाड़ी पावागर पर बसा माकाली का कशक्तिपीठ सबसे जागरत माना जाता है यहां इस्थित काली मा को माकाली कहा जाता है काली का मता का यह प्रसिद मंदिर मा के शक्तिपीठों में से एक है एसा माना जाता है कि मासती के दाहिने पे की अंगुलियां पावगण परवत पर गीरी थी यह मंदिर गुजरात की प्राचीन राजधनी चंपारन के पास इत्ती थे जो वड़ोदरा सहर से लगबग 50 किलो मुटर दूर है पावगण मंदिर उची पहाड़ी की चोटी परिस्ती थे रोपवे से उतरने के बाद आपको लगबग 250 सीड़ियां चड़ना आओगी तक जाकर आप मंदिर के मुख की द्वार तक पहुचेंगे मंदिर नंबर चार काली का मंदिर कांडा मार्केट कांडा जिला बागेश्वर पुत्तराखंट इस काली का मंदिर की इस्थापना दस्वी श्ताबदी में आदिश शंकरचारें की थी केला शेतर पर यहां पहुचे जगद गुरु शंकरचारें ने लोगों की रक्षा के लिए मा काली की विग्रह की इस्थापना पेड की एक शाखा करकी थी इस इस्थान पर 1947 में एक मंदिर बना दिया गया है लोग मान्यता के अनुसार इस सेत्र में काल का अतंक था वो हर साल एक नर बली लेता था वो अद्रश्य काल जिसका भी नाम लेता उसकी ततकाल मरत्य हो जाती थी लोग परेशान ते परेशान लोगों ने संक्रचारे से अपनी आप भीती सुनाई जगत गुरु संक्रचारे ने इस्थानी लोहारों के हाथों लोहे के नो कडाहे बनवाए लोगमान्यताओं के अनुसार उन्होंने अद्रश्य काल को साथ कडाहों के नीचे दबा दिया इसके उपर एक विशाल शीला रख दी उन्होंने यहाए पेड़ की जड़ पर मावकाली का की इस्थाद्ना की तब से काल का खोग खत्म हुए मंदिर नमबर पांच भीमा काली मंदिर शिमला हिमाचल हिमाचल से करीब 130 किलोमेटर की दूरी पर सराहन में व्यास मेदी के तक पर भीमा काली मंदिर इस्थी थे माना जाता है कि यहां परदेवी सदी के कान गिरे थे इसलिए यह शक्तिपिट की रूप में जाना जाता है यहां परदेवी ने भीम रूप धारन करके असुरो कावद किया था इसलिए देवी भीमा कहलाती है यहां देवी काली की पूजा होती है करते हैं भगवान सरकष्ण ने यहां वाना सुरकावत किया था